अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel kitchen with Mehwish. मैं हूं Chef Mehwish Gee और ये है मेरे पापा।
अस्सलाम।
कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, अपने घरों, अपने भरों, अपने छोटों के साथ अल्लाह की हिफाजत में। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। हर घर का एक सवाल आज खाने में क्या है, तो बहुत ही मज़े की हम रेसिपी बना रहे हैं। उम्मीद करूँगी कि आपको पसंद आएगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाऊँ तो जल्दी से यूट्यूब को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की और खाने वालों की। तो आज मैं आपकी रिक्वेस्ट पे लेके आई हूँ दही और बीफ वाला पुलाव। यहाँ पे सिंपल सबसे पहले हमने बीफ को जो है प्रेशर लगाना है और इसको जो है ना ये बीफ जो मेरे पास था वो एक किलो से ज़्यादा था थोड़ा सा, ठीक है। इसके छोटे छोटे पीस मैंने करवा लिए थे। अब इसमें पानी ऐड करेंगे और जैसा कि आपको पता मैं सबकी रिक्वेस्ट रेसिपी बनाती हूँ, आप भी कमेंट करें अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम है, इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊँगी। तो मैंने इसमें से यखनी निकालनी है, तो इसमें मैंने टोटल जो कप यूज़ किए हैं वो सिक्स कप यूज़ किए हैं पानी के, ठीक है। और ये इसमें साथ में हल्दी जाएगी एक चाय का चम्मच, क्योंकि इससे जो है ना इसका कलर ख़राब नहीं होगा। एक बड़ी इलायची और दो से तीन टुकड़े दालचीनी के और एक चाय का चम्मच इसमें नमक जाएगा और इसको हल्का सा मिक्सअप करेंगे। ये सारी चीज़ें डालने का मकसद है कि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। और पानी इसलिए मैंने ज़्यादा डाला क्योंकि हमें इसकी यखनी चाहिए। और इसको प्रेशर करने के बाद, और जब आप वेट लगाएं तो आप ऐसे ज़रूर करें। खैर जब आप वेट लगाएं तो किचन से थोड़ा बाहर आ जाया करें, थोड़ी सी एहतियात किया करें। और वेट लगा के वो कम अज़ कम मैंने इसको बारह से तेरह मिनट लाजमी लगाया था। अब ये यहाँ पर हम जो है कुकिंग ऑयल लेंगे, चाहे आप घी ले लें, जो आपके घर में अवेलेबल हो वो ले लें, हाफ़ कप, ठीक है। और इसमें हम ऐड करेंगे तीन अदद बड़े साइज़ के प्याज, ठीक है। और हल्का से इसको लाइट ब्राउन होने तक हम वेट करेंगे। और अब आपने क्या करना है, अब आपने मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर देना, जिससे मैं बेहद खुश होती हूँ, ताकि मैं मज़ेदार और झटपट आसान रेसिपीज़ आपके लिए लेके आती हूँ। जैसे इसका प्यारा सा कलर आना स्टार्ट हो जाए, देखें ये इतना कलर आना लाजमी होता है, ठीक है। जैसे इस तरीके से कलर आए तो इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची चॉप की हुई आप ऐड कर दें, चाहे तो इसमें पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। और हल्का सा इसको कुक करना है एक से जस्ट डेढ़ मिनट। कुक करने के बाद हल्का जब इसकी प्यारी सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाए तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करें। पानी इसलिए ऐड करते हैं ताकि इसमें जितने भी ड्राई मसाले हम ऐड करें ना तो एकदम से जले ना आते। छोटे छोटे टिप्स आप फॉलो किया करें। दो दो बड़े साइज़ के मैंने टमाटर लिए थे और वो इसमें ऐड करते हैं। घर के बिल्कुल आम मसाले इस्तेमाल करने हैं, जो इसमें ख़ास और ज़रूरी है वो मैं आपको बताती हूँ। तो ये मैंने प्रेशर जो है लगा लिया था, तो वही वाला जो हम बीफ है ना वो अब अब हम इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। और ये इतना ज़बरदस्त हुआ, देखा इसका हल्दी डालने से इसका कलर जो है ना वो ब्लैक नहीं हुआ। होता है ना अक्सर बीफ जो है बॉयल करते ही ब्लैक हो जाता है। तो ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं, मैं हमेशा कोशिश कोशिश करती हूँ कि आपसे वो शेयर करूँ। अब एक पाव हम दही लेंगे, इसमें एक से डेढ़ खाने का चम्मच जो है हम नमक लेंगे और एक खाने का चम्मच हम जो है लाल मिर्चें लेंगे और एक ही खाने का चम्मच सूखा तो धनिया, ठीक है, पिसा हुआ जो होता है। कोई बाहर का मसाला नहीं इस्तेमाल करना, कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी। ये तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं और इसमें गरम मसाला एक खाने का चम्मच जाएगा, लेकिन वो अभी नहीं जाएगा, थोड़ी देर बाद में जाएगा। और यहाँ पे सात से आठ मिनट मैंने इसकी इतनी ज़बरदस्त भुनाई की है कि आपको ये ऑयल ऊपर नज़र आ रहा होगा कि किस तरीके से दही ने पानी छोड़ना स्टार्ट कर दिया और इसकी ज़बरदस्त भुनाई हो गई है। ये मेन चीज़ होती है भुनाई जो होती है ना, खाने की लज्जत जो होती है ना, यही वाली होती है। अब जैसा कि मैंने बताया था कि मुझे यखनी यही वाली यूज़ करनी है, तो इसमें मैंने कप के साथ मेजरिंग कर ली थी। और पानी आपने कितना डालना है, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। चावलों में हमेशा पानी की मिकदार चावलों की मिकदार से दो गुना ज़्यादा होती है। जैसे मिसाल के तौर पे मैंने इसके अंदर अगर पाँच कप चावल इस्तेमाल की ना, तो उसमें दस कप जो है पानी जाएगा। तो ये लास्ट में मैंने इसके अंदर एक खाने का चम्मच जो है ना ज़ीरा डाला है। इसको दो से तीन बॉयल आने तक हम वेट करेंगे और जैसे दो से तीन बॉयल आना स्टार्ट हो जाए तो अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो मेरे पास यहाँ पे ये थ्री के जी चावल थे, मतलब ये मैंने कप के साथ मेजरिंग की थी, तो वो मेरे पास सिक्स ग्लास मतलब सिक्स कप बन रहे थे। तो छः ग्लास अगर चावल हों तो उसके अंदर बारह ग्लास पानी जाएगा, ठीक है। तो जो मैंने पानी डाला था ना, तो वो यखनी कम थी, तो मैंने सादा पानी भी इसमें ऐड कर लिया था, मतलब बारह ग्लास पूरे करके पानी डाला था। अब ये छः ग्लास इसमें पानी डाल चावल डाल दिए। अब इसको आपने चम्मच की मदद से बार बार नहीं चलाना, एक बार चम्मच चलाना है, मिक्सअप करना है और हाफ कवर करके इस तरीके से रख देना है जब तक इसका सारा अच्छे से पानी ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पे सिर्फ इसने तीन से चार मिनट लिए और फुल हाई मीडियम फ्लेम पे इसने अच्छे से पानी ड्राई हो गया। अब इसमें कुछ भी नहीं और मज़ीद ऐड ऐड करना और इसको फुल कवर करके दम लगा देना। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की और खाने वालों की। तो कितने कम मसालों से हमने ये पुलाव, हमने ये चावल रेडी किए हैं। ये मेरी हमेशा कोशिश होती है आपको झटपट और आसान रेसिपीज़ दूँ ताकि आप बनाएं और बना के मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दिया करें। और आपने कुछ भी बनाना है, कुछ भी सर्च करना है, आपने सिंपल रेसिपी का नाम और मेरा नाम लिखना है और वो उस रेसिपी आ जाएगी।
तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाएं तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।